Hey, hello friends, welcome to Smart Wealth Advisors. आज का टॉपिक बड़ी सिंपल सा है, ठीक है, बट इट्स ना इतना मेस्मराइजिंग है ना, इतना मेस्मराइजिंग है कि मतलब सबको पता है, सबको पता है, जो मैं बताने जा रहा हूँ ना सबको पता है कि compounding क्या है। सब लोग compounding compounding बोलते रहते हैं। लेकिन मैंने एक छोटा सा टेस्ट किया था अभी रिसेंटली अपने एफबी पोस्ट पे, ठीक है, एक आ, और जितने अपने व्हाट्सएप ग्रुप थे उसमें भी मैंने डाला था, ठीक है, एक छोटा सा एग्जाम्पल, ठीक है, कि ये क्या चीज़ है, ठीक है, मैं आपको दिखाऊँगा कि मैंने एक्चुअली मैंने क्या पूछा था, हाँ, और मतलब I was so surprised कि एक आदमी भी उस चीज़ पर ध्यान नहीं दे जो मैं कहना चाहता था, ठीक है, जो इसका पावर है ना, ये पावर जो compounding का जो पावर है ना, रियली में अंडरस्टैंड करना is like really में मतलब दिमाग, आम आदमी का दिमाग सोच नहीं पाता है, इट्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल, ठीक है। जैसे मैं आपको अभी दिखाना चाहता हूँ, ठीक है, कि कैसे होता है। अब मैं पहले ना आपको एक फार्मूला दिखाऊँगा, ओके, उसके बाद उसके बाद हम लोग उस पर बात करेंगे। यही सेम फार्मूला यहाँ पे मैंने ये फार्मूला लगाया है, ठीक है, क्या है, कंपाउंड इंटरेस्ट का फार्मूला है, बड़ी सिंपल, कि पाँच बरस के लिए मैं कोई पैसा रख रहा हूं, यील्ड मेरा 14% है। टिपिकली आपको जो निफ्टी है नियर अबाउट 14% का यील्ड देती है, ठीक है, ये मैं बार बार बोलता हूँ, आपका 40 बरस 45 बरस का हिस्ट्री है निफ्टी का, इसमें आप कहीं से भी कहीं, कहीं से भी कहीं, जिन्होंने सबसे जो खराब, सबसे जो खराब 20 इयर्स मैंने कैलकुलेट किया है आज तक, वो कहाँ से कहाँ है, 2000, ठीक है, निफ्टी का 2000 जो कि करीब 1250 रुपए का था, और आज का निफ्टी जो दो, 2020 में जो हुआ था, ठीक है, वो जब मैंने सबसे पीक और सबसे डर्थ, सबसे खराब, तब का करीब निफ्टी जो आता है करीब साढ़े ग्यारह परसेंट का आता है, ठीक है। बाकी जो अगर एवरेज आप करेंगे, मतलब स्टार्टअप निफ्टी से आज, तो करीब 14% प्लस का निफ्टी होता है, ठीक है। तो मतलब बहुत ही शानदार रिटर्न्स है, ठीक है। 14% आप कभी भी मान के चलते हैं, आगे भी चलेंगे तो आगे एक्चुअली और बेटर परफॉर्मेंस आने वाला है, क्योंकि आप देखोगे कि धीरे धीरे आपकी जो जितनी पब्लिक सेक्टर कंपनियां थी वो निकलती जा रही हैं, गेल, भेल और उल्टे पुल्टे जो स्टॉक्स है, जेपी एसोसिएट, अब जो नई कंपनियां आ रही हैं these are very high performance, example Bajaj Finserv, Bajaj Finance, ये सब बहुत हाई परफॉर्मिंग कंपनियां घुसने वाली है, टाटा कंज्यूमर आ रहा है, ठीक है, तो ये इनके जो ग्रोथ रेट है बहुत हाई है, तो उसके चलते जो निफ्टी का परफॉर्मेंस होगा ना, that will be much much better going forward, ठीक है। तो इसे मैंने 14% लिया है। इनिशियल बैलेंस, ठीक है, मैं 1 लाख रुपए रखता हूं, एक हजार, दस हजार, एक लाख, ठीक है, इसको मैं कैलकुलेट करता हूं कि 5 साल में क्या होगा। तो 5 साल में आपका पैसा 14% से आपका पैसा डबल हो जाता है, 1 लाख रुपए 2 लाख रुपया हो जाता है, ठीक है। अब मेरे को आप बताइएगा कि अगर मैं ठीक है, 45 इयर्स रख दूँ, 45 इयर्स एक लाख रुपया आज से डेट में 45 रख दूँ 45 इयर्स तक, तो कितना हो जाएगा? आप एक गेस करो, एक सिंपल आप गेस मारो कि मैं अगर 45 इयर्स पैसा मैं रखूं, यही एक लाख रुपया, कुछ ना करूं, निफ्टी के इंडेक्स फंड में डाल के मैं छोड़ दूं, एंड let's assume that कि गिव्स 14%, ठीक है, क्योंकि 14% मुझे लगता है कि 14% तो आना ही आना है, ठीक है, किसी ईयर में कम, किसी ईयर में ज्यादा, जैसे इस साल, इस साल है कि ह्यूज परफॉर्मेंस, राइट, किसी किसी ईयर में 76% निफ्टी परफॉर्म किया है, मतलब कि अगले 4 साल तक आपको कोई परफॉर्मेंस नहीं आता है, तब भी, भी आप एकदम मतलब यू परफॉर्म वेल, राइट। लेकिन ऐसा होता नहीं है, बड़ी बहुत लिमिटेड ईयर्स हैं, लाइक 2008 का एंड हुआ, उस, उसमें मतलब निफ्टी निगेटिव में परफॉर्म किया, बाकी निगेटिव नहीं जाता है। अब आप, अब आप अभी तक आप सोच चुके हैं, कुछ एक गेस आप नंबर कर लो, कुछ एक गेस नंबर 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, जो भी गेस करना है गेस कर लो, then I will show you the real calculation, ठीक है। होप आपने गेस कर लिया है, ठीक है, विदाउट आप कुछ भी एक गेस करके चलो, ठीक है, कि 45 इयर्स में मेरा 1 लाख रुपया कितना हो जाएगा at 14% interest, then then I am going to show you the real calculation कि कितना होगा, ठीक है। चलो आपने एक कुछ एक सेट कर लिया, प्लीज सेट कर लो, let's be serious about this, ठीक है। जो भी आप सेट नोट कर लो आपके कितना आपने सेट किया। अब हमने कैलकुलेट किया, ठीक है। अब देखो तो 45 इयर्स में कितना होता है, 45 इयर्स में आपका पैसा जो होता है 5 करोड़ 25 लाख होते हैं, 5 करोड़ 25 लाख, ठीक है। अब आप सोचो कि आपने जो गेस किया था और इसमें कितना का डिफरेंस है, don't tell me, okay, just आप गेस करो कि आपने जो भी गेस किया था उसमें और इसमें कितना का डिफरेंस है। And I am sure that कि एवरी वन वाज लाइक बहुत ही दूर दूर तक उसके नजदीक आप नहीं होगे, ठीक है, क्योंकि मैं कई बार चेक कर चुका हूं। अब, अब दूसरा चीज बताता हूं, ठीक है। सिंपल कैलकुलेशन मैंने इसे लगाया, आ, <clears throat> थोड़ा थोड़ा परसेंटेज के चलते यहाँ पे 5 करोड़ 12 दिखा रहा है, हाँ, जस्ट फॉर the sake आप मैंने ऐसे चलाया इसको, तो 5 लाख रुपया पहले साल में 2 लाख रुपया होता है, ठीक है। तो एक तो, एक तो आप बहुत दूर गेस किए, ठीक है, आप देख लेना पक्का से श्योर देखो, काफी अपना इतना तक आप नहीं आए होगे। अब देखो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है compounding का, जो कि बहुत ही बहुत ही मुश्किल है मैंने उसको विजुअलाइज करना, ठीक है, वो क्या है। आप देखेंगे कि पांचवें वर्ष में 2 लाख हुआ, दसवें वर्ष में 4 लाख हुआ, ऐसे करते करते चालीसवें बरस में, चालीसवें बरस में जो पैसा है वो 2 करोड़ 56 लाख आया, ठीक है। मैं इसको एक, एक कलर में डाल देता हूं ताकि थोड़ा इजी रहे समझना।
सॉरी, और इसको शेप फिल दूसरा से डालते हैं थोड़ा कि इजी से समझ पाए हम। ऐसे मैंने डाल दिया। तो अगर आप ये एक लाख रुपया चालीस बरस तक छोड़े होते, ठीक है, तो आपको मिलता दो लाख छप्पन करोड़। लेकिन वही एक दूसरा आदमी है जिसने क्या किया कि पैंतालीस बरस तक रखा, मैंने पाँच बरस ज्यादा रखा, केवल पाँच बरस। तो उसने जितना आप कमा के लेके गए होगे ना, जितना, ठीक है, उसका दोगुना कमा के लेके जाएगा। अगर वो केवल पाँच बरस आपसे एक्स्ट्रा लिया, आपसे केवल पाँच बरस एक्स्ट्रा वो जी गया, या फिर आज से पाँच बरस एक्स्ट्रा वो पैसे रख दिए उसने, ठीक है, तो उसके पास आपसे दोगुना पैसा होगा। तो आप दो लाख छप्पन करोड़ पे आप छोड़े, वो पाँच करोड़ बारह, पाँच करोड़ बारह लाख पे छोड़ेगा। समझ रहे हो? ये पावर है इस पाँच बरस का। तो पहले पाँच बरस में क्या होता है, दो एक लाख रुपए एक्स्ट्रा आता है, लेकिन लास्ट के जो पाँच बरस है उसमें ढाई करोड़ रुपए आता है। समझ रहे हो? पहले दस करोड़ में चार लाख आता है, लेकिन लास्ट का जो पाँच लाख, पाँच, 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 फाइव ईयर्स है ना, उसमें आप ढाई करोड़ रुपया बनाते हो, ठीक है। तो यही सबसे समझदारी वाली बात है compounding की, कि जो लास्ट का जो ईयर रहता है ना, वो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट, तो आप, आप इसको आप गरीब दिखोगे, एक लाख से दो ही लाख तो बड़ा है यार, एक ही लाख तो बड़ा है, what is the big deal, ठीक ना, दस बरस हो गए यार, केवल तीन ही लाख तो बड़ा है, पंद्रह लाख, पंद्रह ईयर्स बीत गए यार, सात ही लाख तो बड़ा है, ठीक है। लेकिन भाई साहब जब ये लास्ट के जो पाँच वर्ष आते हो ना, तब आपको रियली में, रियल में जो compounding होती है वो आपके लास्ट के ईयर में, लास्ट का जो पाँच बरस दिखेगा ना, वो एक्सट्रीमली पावरफुल होता है। मतलब कि आपने जिंदगी में जो चालीस बरस में जितने पैसे कमाए ना, वो लास्ट के पाँच बरस में कमाते हो। ये है पावर compounding का, ठीक है। ये ही compounding किसी को विजुअलाइज करना is like impossible. मैंने सबको टेस्ट कर लिया है, ठीक है, बहुत लोगों को टेस्ट किया है, ठीक है। इस बात को लोग नहीं समझ पाते कि कितना ज्यादा दिन तक, जितना ज्यादा दिन तक आप रहोगे, शुरू में पैसे आपको नहीं दिखते। कोई म्यूचुअल फंड में डालता है पैसा, अरे यार एक लाख रुपए डाले थे, एक लाख बारह चौदह हजार हो गए यार, एक लाख चौदह हजार, what is the big deal यार। हाँ, दूसरे साल अरे ठीक है ना, एक लाख अट्ठाईस हजार उनतीस हजार रुपए पैसे हो गए यार, दो साल से तो बैठा हूँ, हार्डली अट्ठाईस उनतीस हजार रुपये आए। लेकिन वही जब चालीस बरस तक पैसा बैठता है ना, ठीक है, तो लास्ट के दिनों में जो करोड़ों रुपए ऐड होते हैं, इमेजिन करो जो पचासवें साल में बैठने के लिए रेडी हो, ठीक है, मान लो कि किसी ने बीस बरस में स्टार्ट किया और पचास बरस में तो सत्तर बरस की उम्र तक इन्वेस्टेड है, सिंपल वन लाख रुपया, तो ही will be having दस करोड़ रुपया, दस crore, just it is such a normal, उसको कुछ दिमाग भी नहीं लगाना है, I he will be having दस करोड़ रुपया। That's the power, ठीक है। तो होप आपको समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।